Hello everyone, welcome back to PrincyEducation channel. Friends, आज हम लोग यहाँ पर बात करेंगे lcm ट्रिक के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम्स होती है lcm में, मींस उस वो कौन सी इजी ट्रिक अपनाए जिससे एग्जाम में, BANK के एग्जाम में, सीजीएल की बात करें, एसएससी की बात करें, एचएसएससी की बात करें, कैट की बात करें, मैट की बात करें, सब जगह यहाँ पर ये ट्रिक अप्लाई होती है। सो गाइज, सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि ये ट्रिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप lcm की कौन सी ट्रिक अप्लाई करें कि वन से टू सेकेंड में उसका आंसर बता सके। सो गाइज, अगर हम इसके आंसर की बात करते हैं कि इसका आंसर क्या होता है, इसका आंसर आ जाता है 18। ठीक है, अगर हम इसके आंसर की बात करते हैं तो देखते ही आप इसका आंसर बता देंगे, इसका आंसर होता है 60। सो कैसे आया ये आंसर? ये ट्रिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ही ईजी है। सो गाइज, यहाँ पे हम थ्री टाइप्स की ट्रिक स्टडी करेंगे, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, जो कि आपके लिए हमेशा हर क्वेश्चन में अप्लाई होगी। सो इस वीडियो को एंड तक देखिए और तीनों की ट्रिक देखिए, तीनों टाइप्स वाली आप ट्रिक देख लीजिएगा। नाउ फ्रेंड्स, टाइप वन हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। टाइप वन में क्या होता है, सबसे पहले आपको lcm कैलकुलेट करना है। मीन्स आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन दे दिया जिसका आपको lcm कैलकुलेट करना है, देन इसका आंसर क्या होगा। वन सेकेंड में देखते ही आप आंसर बता सकते हैं कि इसका आंसर 18 होता है। कैसे होता है, ध्यान रखना, जब भी आपका कोई भी डिजिट्स आपको lcm कैलकुलेट करने के लिए देते हैं तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, उसमें सबसे बड़ी डिजिट कौन सी है। ठीक है, तो सबसे बड़ी डिजिट जब हमने देखी तो इसमें 18 आई है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये चेक करेंगे कि इनसे जो छोटी वाले डिजिट्स हैं, क्या वो छोटी डिजिट इस 18 को डिवाइड कर पा रही है। मीन्स क्या 3 से 18 कट हो पा रहा है? यस, 3 से 18 कट होता है, 3 6 ज़ा 18, तो इसे हमने कट कर दिया। नाउ 6 3 ज़ा 18, 6 से भी कट होता है, 9 2 ज़ा 18, इससे भी कट होता है। और जब कोई नंबर सभी डिजिट से कट हो जाए तो वो ही उसका lcm होता है। That means LCM equals to 18। यही एक सिंपल सी ट्रिक है, आंसर देखते ही आप बता देंगे। नाउ अगर हम सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो आप बता दीजिए इसका आंसर क्या होता है। इसका आंसर सबसे पहले क्या करते हैं, बड़ी डिजिट देखते हैं। आपको ये फाइव डिजिट दे दी गई है, इनका lcm बताना है आपको। सो गाइज, हमने क्या किया, सबसे बड़ी डिजिट चेक कर ली, ट्वेल्व होती है, यही इसका आंसर है। क्यों? क्योंकि अगर हम चेक करके देखते हैं कि टू से ट्वेल्व कट हो जाता है, यस, टू सिक्स से ट्वेल्व, थ्री से भी कट हो जाता है, फोर से भी कट हो जाता है एंड सिक्स से भी कट हो जाता है, तो सभी डिजिट से ट्वेल्व कट हो जाता है। इसका मतलब इस डिजिट का, इन डिजिट्स का lcm क्या होगा, ट्वेल्व होगा, राइट है ना? सो सिंपल। सो टाइप वन बहुत ही ईजी है। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। सो अब बता दीजिए, वन सेकंड में देखते ही आंसर बता देंगे। सो गाइज अगर हम सिक्स से बात करते हैं तो सिक्स से भी फोर्टी एट कट हो जाता है, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। नाउ अगर ट्वेल्व की बात करते हैं तो ट्वेल्व से भी कट हो जाता है, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट। Now twenty four to ज़ा फोर्टी एट। सो lcm क्या होगा इसका? फोर्टी एट होगा। इट्स सो सिंपल है ना, सो इजी टाइप वन। सो अब आपने देखा कि कैसे हम देखते ही lcm बता सकते हैं, आंसर बता देंगे। नाउ टाइप टू की बात कर लेते हैं। नाउ फ्रेंड्स टाइप टू देख लेते हैं। टाइप टू में कैसे सॉल्व करेंगे। मान लिया आपको ये डिजिट दे दी फाइव, फिफ्टीन, ट्वेंटी और थर्टी। सो इसका lcm क्या होगा? क्या आप इसका आंसर बता सकते हैं? यस, इसका आंसर आएगा सिक्सटी। बट कैसे आएगा? सेम सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, सबसे बड़ी डिजिट चेक कर लेंगे। सबसे बड़ी डिजिट कौन सी है इनमें? सबसे बड़ी डिजिट आती है आपकी थर्टी, राइट। सो आपको ये तो मालूम हो गया कि सबसे बड़ी डिजिट क्या है यहाँ पर, थर्टी है। बट अब क्या चेक करना है कि चेक करेंगे छोटी डिजिट जो है वो सभी थर्टी को डिवाइड करती है। यस, फिर फाइव से चेक करेंगे, फाइव से थर्टी डिवाइड होता है, यस, फाइव सिक्स थर्टी। फिफ्टीन से भी डिवाइड हो जाता है, फिफ्टीन टू थर्टी ना। ट्वेंटी से डिवाइड होता है, नहीं यार, तो ट्वेंटी से डिवाइड नहीं होता। इसका मतलब lcm कैसे कैलकुलेट होगा? गाइज इसके लिए बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन है। अगर जब भी इस टाइप से हो कि आपका नहीं डिवाइड हो पा रहा है थर्टी, तो इसमें क्या करेंगे, किसी नेक्स्ट डिजिट की मल्टीप्लिकेशन करेंगे जिससे कि आपका ट्वेंटी से इजीली डिवाइड हो जाए। मान लिया आप टू से मल्टीप्लाई करके देखिए, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी आएगा, तो ट्वेंटी से जब हम सिक्सटी को डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी थ्री ज़ा sixty. That means this is your answer. LCM क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का, सिक्सटी हो जाएगा। सो हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करके देख लेना है उस डिजिट में जिससे कि इजीली वो डिवाइड हो सके। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन से देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है टेन, ट्वेंटी और थर्टी, राइट। तो सबसे बड़ी डिजिट, सबसे पहले क्या देखना है, सबसे बड़ी डिजिट, सबसे बड़ी डिजिट क्या हो गई, ऑब्वियसली थर्टी हो गई। सो, हमने यहाँ पर थर्टी देख लिया, सबसे बड़ी डिजिट आ गई भाई। अब हम चेक कर रहे हैं कि इनसे ये डिवाइड होता है, टेन से डिवाइड हो जाता है, यस, टेन थ्री ज़ा थर्टी, लीजिए ये कट हो गया। ट्वेंटी से डिवाइड होता है, नहीं, तो अब क्या करेंगे, सेम नेक्स्ट मल्टीप्लाई करके देख लेंगे ट्वेंटी टाइम्स, तो क्या आएगा आंसर यहाँ पर सिक्सटी। दैट मीन्स lcm क्या आ गया इस क्वेश्चन का, सिक्सटी आ गया आपका, क्योंकि ट्वेंटी से सिक्सटी कितने टाइम्स डिवाइड होगा, ट्वेंटी थ्री से सिक्सटी, इट मीन्स आंसर आपका lcm सिक्सटी होगा। सो ये आपको समझ आ गया ना, lcm लीस्ट कॉमन फैक्टर, इसकी ट्रिक कितनी इजी है, राइट ना। बहुत सारे स्टूडेंट्स को lcm में कंफ्यूजन होता है, बहुत सारे मिस्टेक्स करते हैं, बट अब आप लोग नहीं करेंगे। सो ये बहुत सिंपल है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, टू फोर सिक्स टेन ट्वेल्व। आपको एक क्वेश्चन दिया है, क्या चेक करना है, lcm. सो सबसे पहले सबसे बड़ी वैल्यू ट्वेल्व हो गई। नाउ टू से चेक करेंगे, टू से डिवाइड होता है, यस, टू सिक्स ट्वेल्व। फोर से डिवाइड होता है, यस, फोर थ्री से ट्वेल्व। सिक्स से डिवाइड होता है, यस, सिक्स टू से ट्वेल्व, बट टेन से डिवाइड होता है, नो। तो सो गाइज टेन से डिवाइड नहीं होता।
इट मीन्स ट्वेल्व में आप मल्टीप्लाई कीजिए कि टेन से इजीली डिवाइड हो जाए। तो अगर हम ट्वेल्व में टू की मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर आता है, तो ट्वेंटी फोर से भी डिवाइड नहीं होता। थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं थर्टी सिक्स, तो थर्टी ये भी डिवाइड नहीं होता। अगर हम फोर करते हैं तो कितना आता है, फोर्टी एट होता है, ये भी नहीं होता। तो अगर हम फाइव करते हैं तो फाइव क्या हो गया, जल्दी बताइए। अगर ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो टेन सिक्स ज़ा क्या होता है, सिक्सटी होता है। दैट मीन्स ये आपका क्या होगा, इस डिजिट का lcm होगा। तो यहाँ पर lcm क्या हो जाएगा हमारा, सिक्सटी हो जाएगा। टेन सिक्सटी को डिवाइड कर पाना है, टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी, इट मीन्स lcm क्या आ गया हमारा इस क्वेश्चन का, सिक्सटी आ गया। सो गाइज है ना सो सिंपल। इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन कर सकते हैं। मीन्स आपको सिर्फ चेक करना है कि जो बड़ी डिजिट है उसमें हम ऐसे मल्टीप्लाई करें कि वो डिजिट इजीली डिवाइड कर दे। सो इन डिजिट्स का lcm क्या आ गया, सिक्सटी आ गया। This is your very important trick. So guys now type type three देख लेते हैं।
Now friends three देख लेते।
टाइप थ्री में हमें क्या करना है, आपको इस टाइप से डिजिट दे दिए three six eleven eighteen, right. So हमें सबसे पहले अगेन टाइप वन ही फॉलो करनी है, मीन्स सबसे बड़ी डिजिट चेक करनी है। सबसे बड़ी डिजिट कौन सी है यहाँ पर, एटीन है, राइट। अब जब एटीन है तो इससे पहले वाले जो छोटे डिजिट्स हैं चेक करेंगे कि वो सभी एटीन को डिवाइड कर पाती है कि नहीं। तो अगर हम थ्री की बात करते हैं, थ्री से डिवाइड हो जाता है, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। अगर हम सिक्स की बात करते हैं, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। नाउ अगर हम इलेवन की बात करते हैं तो क्या इलेवन से डिवाइड हो सकता है, नहीं डिवाइड हो सकता। सो गाइज इस को कैसे करेंगे, ध्यान रखना। इससे पहले जब हमने क्वेश्चन किया था तो वहाँ पर आपने देखा था कि ट्वेल्व, टेन और ट्वेल्व का मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो हमने इसमें कितने टाइम्स मल्टीप्लाई करी थी, सिक्स टाइम जब हमने मल्टीप्लाई करी, फाइव टाइम्स जब मल्टीप्लाई करी थी तो हमारा सिक्सटी आया था, राइट। तो वहाँ से lcm हमारा आ गया था सिक्सटी, क्योंकि टेन सिक्स सिक्सटी होता है। बट यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ध्यान रखना इलेवन क्या है आपका, इलेवन प्राइम नंबर है। एंड जहाँ पर प्राइम नंबर आ जाए इसकी एक स्पेशलिटी है, जहाँ पर भी प्राइम नंबर आ जाए तो ध्यान रखना प्राइम नंबर या तो सिर्फ वन से डिवाइड होता है या फिर खुद से डिवाइड होता है। सो इलेवन या तो वन से डिवाइड होगा या फिर खुद से डिवाइड होगा। मींस आपको फैक्टर करके देखने की ज़रूरत नहीं है कि ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स इस टाइप से डिवाइड मल्टीप्लाई करके देखने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे एटीन इंटू इलेवन और यही आपका lcm होगा। ध्यान रखना इस चीज़ को, ये बहुत ही छोटी सी ट्रिक है। एंड एटीन और इलेवन का मल्टीप्लिकेशन मैंने आपको बताया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड है कि मल्टीप्लिकेशन ऑफ इलेवन की बहुत इजी ट्रिक है। दैट मीन्स इसका आंसर आ जाएगा वन नाइन्टी एट। तो वन नाइन्टी एट आंसर कैसे आया, मल्टीप्लिकेशन बाय इलेवन। किसी भी डिजिट को इलेवन से मल्टीप्लाई करना है तो उसका ईजीएस्ट वे में आंसर देख लीजिएगा, क्योंकि बड़ी से बड़ी डिजिट को भी अगर आप इलेवन से मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो सिर्फ टू सेकेंड में आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। उसकी ट्रिक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक अवेलेबल है। सो गाइज इसका आंसर आ जाता है वन 98। दैट मीन्स यहाँ पर इन डिजिट्स का जो मल्टी lcm होगा वो आएगा 198, राइट। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है 7, 14, 28 एंड 13, राइट। सो इसमें सबसे बड़ी डिजिट चेक करेंगे। सबसे बड़ी डिजिट अगर हम बात करते हैं तो क्या है आपकी 28 है। नाउ छोटी डिजिट से चेक कर लेते हैं डिवाइड करके। 7 से 28 को डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा, ठीक है, 14 टू ज़ा 28, 7 फोर ज़ा 28, 14 टू ज़ा 28, बट 13 से जब डिवाइड करेंगे तो डिवाइड नहीं होगा। एंड मैंने अभी आपको एक प्राइम नंबर की स्पेशलिटी बताई थी कि 13 आपका क्या है, प्राइम नंबर है। सो आपने डिजिट्स में पहले ही देख लिया कि 13 आपका प्राइम नंबर है एंड यहाँ पर ये दोनों डिजिट्स आपके डिवाइड कर देती है 28 को। सो 28 में क्या करेंगे, 13 की डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे, यही इसका आंसर होगा lcm का। सो गाइस मल्टीप्लिकेशन, टू डिजिट्स का मल्टीप्लिकेशन, इसकी ट्रिक मैंने आपको बताई हुई है। कभी भी आपको मल्टीप्लाई करना है टू डिजिट्स का तो हम कैसे करते हैं, ध्यान है ना आपको। टू वन ज़ा टू एंड यहाँ पे एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एक क्रॉस लगाएंगे। अब फर्स्ट इस टाइप से मल्टीप्लाई करेंगे, एट वन ज़ा एट एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, तो 8 और 6 कितना होता है, 14 होता है। यहाँ पर 14 लिखेंगे, 4 6 3, सो मल्टीप्लाई करके आंसर आ जाएगा आपका 364। यही इसका आंसर है, राइट। क्लियर है आपको किस टाइप से हमने इस क्वेश्चन को किया है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया 364। सो गाइज ये ट्रिक भी देख लीजिएगा, टू डिजिट्स को मल्टीप्लाई करना है आपको कहीं पर भी, बहुत ही सिंपल ट्रिक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है। ओके, सो आपने देख लिया, इसका lcm आया आपका, इसका lcm आ गया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है 4, 12, 17 एंड 24, ठीक है। सो इसका आंसर क्या होगा, सबसे पहले बड़ी डिजिट हम चेक करेंगे। सबसे बड़ी डिजिट क्या है यहाँ पर, 24 है, ठीक है। सो आप देखेंगे 4 24 को डिवाइड कर देता है, यस, 4 6 ज़ा 24, 12 से डिवाइड हो जाता है, यस, 12 टू ज़ा 24, 17 से होता है नहीं, और 17 तो आपको मालूम है क्या होता है, प्राइम नंबर होता है। दैट मीन्स lcm क्या आएगा इस क्वेश्चन का, 17 इंटू 24, राइट। सो मल्टीप्लाई करना जानते हैं ना आप लोग, टू डिजिट्स का मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। सबसे पहले हम इस डिजिट की मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसकी मल्टीप्लाई करेंगे। नाउ एक स्पेस छोड़ेंगे इन दोनों के आपस में, सेवन टू ज़ा फोर्टीन एंड फोर वन ज़ा फोर, एटीन। नाउ यहाँ पर ऐड कर देंगे, 8 और 2 क्या हो जाता है, 10, 1 और 4।
That means answer क्या आ गया आपका, 408 आ गया। यही इसका आंसर है। सो गाइज बहुत ही सिंपल ट्रिक है ये, जो मल्टीप्लिकेशन के ट्रिक है सभी जगह अप्लाई होगी। ये मल्टीप्लिकेशन के ट्रिक देख लीजिएगा, टेबल लर्निंग के ट्रिक भी देख लीजिएगा, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सभी जगह आपको किस तरीके से मल्टीप्लाई करनी है टेबल, वो भी आप देख सकते हैं। सो गाइज है ना सो ईजी। तो आप lcm की कोई भी ट्रिक हो, कोई भी आपको डिजिट्स दे दी जाए, सभी lcm कैलकुलेट कर सकते हैं। ये थ्री टाइप्स आपके सभी क्वेश्चंस में अप्लाई होंगे। एंड अदर वीडियोस जरूर देख लीजिएगा क्योंकि आगे जो नई एक वीडियो आपकी आएगी वो एचसीएफ की आएगी। एचसीएफ के लिए अगर आप वीडियो की बहुत सारी बहुत अच्छी ट्रिक जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। सो गाइस एचसीएफ की इंपॉर्टेंट ट्रिक, डेसिमल्स वैल्यू दे दी जाए lcm और एचसीएफ कैलकुलेट करने की, वो कैसे सॉल्व करेंगे। अगर आपको फ्रैक्शन में दे दिया जाए उनका lcm और एचसीएफ कैलकुलेट करना है, वो सभी जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड अगर आपको पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स को जरूर शेयर कीजिएगा क्योंकि उनके लिए भी वीडियो ये हेल्पफुल होनी चाहिए। ओके गाइज, आई होप ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। इस वीडियो को देखने के लिए thank you, bye bye, take care.